Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, आप लोग के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है दोस्तों, जिन्होंने भी रेलवे ग्रुप डी का फॉर्म भरा है उनका जो है ऑफिशियली परीक्षा तिथि जो है दोस्तों वो घोषित कर दिया गया है। और बिल्कुल मैं आपको इस वीडियो में जो ऑफिशियली बताऊंगा, तो वीडियो को जो है शेयर ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, जो भी ग्रुप डी का फॉर्म भरे हैं, क्योंकि आपका एग्ज़ाम डेट जो है वो घोषित कर दिया गया है दोस्तों, तो उनको जो है आप शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा दोस्तों। और आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर वीडियो में जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ होता है आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर प्रोवाइड किया जाता है। तो देख लेते हैं कि आखिर ऑफिशियली न्यूज़ जो है परीक्षा तिथि को लेकर क्या आया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, आज के पेपर में ये नोटिस जारी किया गया है, ठीक है। एसएससी एमटीएस टीयर टू का परीक्षा जो है ये सत्रह नवंबर को होगा, ये आपका डेट जारी कर दिया गया है एसएससी एमटीएस टीयर टू का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉर्नर में जो आपका रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा जो है वो पंद्रह के बाद जो आपका लिया जाएगा। यहाँ पे जो है प्रोबेबिलिटी आपका बताया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं पढ़ के बता देता हूँ कि क्या बताया गया है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा जो है पंद्रह सितंबर के बाद हो सकती है। इसके लिए रेलवे भर्ती बोर्ड rrb द्वारा जो है सूचना उपलब्ध कराई जाएगी। तो जैसे ही सूचना उपलब्ध होता है दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले वीडियो जो है प्रोवाइड करूंगा और मैं कोई फेक वीडियो नहीं प्रोवाइड करूंगा दोस्तों, जो भी होगा वो आपका रियल और ऑथेंटिक होगा। तो चैनल को जो है एकदम बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, ठीक है। और अभी rrb ने जो है ग्रुप में आवेदन करने वाले परीक्षार्थियों का ब्यौरा जो है वेबसाइट पर उपलब्ध कराया है। परीक्षार्थियों का फॉर्म किन कारणों से रिजेक्ट किया गया है इसकी सूचना दी गई है। परीक्षार्थी जो rrb के वेबसाइट पर जाकर आवेदन रिजेक्ट होने के कारण जान सकते हैं। इसके लिए जो इकतीस जुलाई तक जो समय दिया गया है, तो आप जो अपना ग्रुप डी का स्टेटस जो है दोस्तों वो इकतीस जुलाई तक आप देख सकते हैं, ठीक है। और जिनका भी फॉर्म रिजेक्ट हुआ है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर दे दोस्तों, क्योंकि मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हूँ जिनमें जो है जिनका भी फॉर्म रिजेक्ट हुआ है उनके लिए मैं कोशिश करता हूं कि उन्हें जो है किसी भी प्रकार का सहयोग हो तो मैं उन्हें दे सकता हूं, ठीक है। तो आप जो है अपना नंबर कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको जो है व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ लूँगा, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि इसके लिए जो इकतीस जुलाई तक का समय दिया गया है। ग्रुप डी में एक लाख पाँच हज़ार पद हैं, इसमें देश भर के एक करोड़ बीस लाख परीक्षार्थियों ने जो है आवेदन किया है और ये परीक्षा जो एक माह तक आपका चलेगा। तो देख सकते हैं दोस्तों कि आपका जो एग्ज़ाम डेट प्रोबेबिलिटी बताया जा रहा है वो पंद्रह सितंबर के बाद बताया जा रहा है, ठीक है।
तो जाहिर सी बात है दोस्तों कि आपका जो एनटीपीसी का एग्ज़ाम होगा वो ग्रुप डी से पहले होने वाला है, लेकिन अभी तक कोई ऑफिशियली नोटिस नहीं आया इसके रिगार्डिंग। लेकिन आपका कंफर्म मैं बता दूं दोस्तों कि एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम होगा वो आपका अगस्त में होगा, ठीक है। तो आप अगर एनटीपीसी का फॉर्म भरे हैं तो आप जो है अभी से तैयारी में ही जुट जाइए, क्योंकि आपका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक रहने वाला है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो दोस्तों तो वीडियो को जो है लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और अगर चैनल पर नए दोस्तों तो रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करके जो है बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा, क्योंकि मैं आपको इसी तरह रियल और ऑथेंटिक न्यूज़ अपने चैनल पर प्रोवाइड करता रहता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.